नमस्कार, मैं हूं शशि। संध्या सामाचार में आपका स्वागत है। आइए Jharkhand के दिन भर की खबर जानते हैं।
Jharkhand के स्कूलों में अब डोर स्टेप डिलीवरी से पहुंचेगी मध्याह्न भोजन। वर्ष 2023 में मिड डे मील की सामग्री, चावल, दाल व अन्य चीजें सभी सरकारी स्कूलों तक पहुंचाने का निर्णय लिया गया है। बता दें, डोर स्टेप डिलीवरी के माध्यम से प्रखंड स्तरीय राज्य खाद्य निगम के गोदाम से स्कूलों तक सुरक्षित सामग्री पहुंचाई जाएगी। हजारीबाग जिले में चौदह सौ उनहत्तर स्कूल में अध्ययनरत विद्यार्थियों के लिए मध्याह्न भोजन मिल रहा है। सभी स्कूलों में डोर स्टेप डिलीवरी अभिकर्ता चयन की प्रक्रिया को लेकर जिला प्रशासन ने टेंडर जारी किया है। जिला स्तरीय मध्याह्न भोजन योजना कोषांग बनाया गया है। डीडीसी कार्यालय के माध्यम से टेंडर प्रक्रिया को इसी सप्ताह में अंतिम रूप देने की कार्रवाई शुरू कर दी गई है। शीघ्र ही सभी स्कूलों तक खाद्यान्न सामग्री पहुंचाने लगेंगी। शिक्षा विभाग का मानना है कि डोर स्टेप डिलीवरी से सभी स्कूलों में खाद्यान्न सामग्री सुरक्षित रूप से पहुंचेगी। बता दें, इससे क्वालिटी में कोई फेरबदल नहीं होगी और क्वांटिटी सही मिलेगा। वहीं खाद्यान्न सामग्री की चोरी की आशंका कम होगी। cm Hemant के लिए नई मुश्किल, महागठबंधन में फूट। नियोजन नीति पर प्रदेश में जारी घमासान के बीच अब महागठबंधन सरकार में शामिल कांग्रेस पार्टी ने चौंकाने वाला बयान दिया है। बता दें, Jharkhand प्रदेश कांग्रेस कमेटी के अध्यक्ष राजेश ठाकुर ने Hemant सरकार द्वारा लाई गई नियोजन नीति को दोषपूर्ण बताया है। राजेश ठाकुर ने कहा है कि राज्य सरकार की नियोजन नीति दोषपूर्ण थी, यही कारण है कि कोर्ट ने इसे खारिज कर दिया। नियोजन नीति नहीं बनने से युवा तक बेरोजगारों में आक्रोश है। कांग्रेस ने Hemant सरकार को नई नियोजन नीति बनाने के लिए एक महीना का समय दिया है। इसके बाद कांग्रेस आगे की रणनीति तय करेगी। बता दें, नियोजन नीति को लेकर नकारात्मक राजनीति की जा रही है। भारत जोड़ो यात्रा में शामिल होने से मांदर हिल जाने के क्रम में धनबाद सर्किट हाउस में पत्रकारों से बातचीत में उन्होंने कहा है कि कांग्रेस चाहती है कि राज्य में फुल प्रूफ नियोजन नीति बने। गुमला के 9000 से अधिक किसानों का लोन माफ। Jharkhand कृषि ऋण माफी योजना के तहत गुमला जिले के वैसे स्टैंडर्ड लोन किसान जिन्होंने कृषि कार्यों के लिए ऋण लिया है, उनका ऋण माफ कराने के लिए जिला प्रशासन रणनीति बनाकर कार्य कर रहा है। बता दें, जिले में अब तक ई केवाईसी कराने वाले छियानवे सौ छियासी स्टैंडर्ड लोन किसानों का ऋण माफ कर दिया गया, जबकि शेष किसानों का ऋण माफी कराने के लिए कार्य चल रहा है। बताते चले कि जिले भर से लगभग अट्ठाईस हजार स्टैंडर्ड लोन किसानों का ऋण माफ करने का लक्ष्य है। ऐसे तो जिले भर में दो लाख से भी अधिक किसान हैं, जिसमें लगभग अस्सी हजार किसानों ने कृषि कार्यों के लिए विभिन्न बैंकों से ऋण लिया है। इन अस्सी हजार किसानों में से लगभग अट्ठाईस हजार किसान ही स्टैंडर्ड लोन हैं।
रामगढ़ विधानसभा सीट पर उपचुनाव की घोषणा जल्द। Jharkhand की रामगढ़ विधानसभा सीट पर उपचुनाव का ऐलान बहुत ही जल्द हो सकता है। राज्य के मुख्य निर्वाचन अधिकारी के रवि कुमार ने इसके संकेत दिए हैं। प्रदेश के मुख्य निर्वाचन अधिकारी जल्द ही रामगढ़ का दौरा करेंगे। दरअसल गुरुवार को राज्य निर्वाचन आयोग की ओर से प्रेस वार्ता का आयोजन किया गया था। बता दें कि कांग्रेस विधायक ममता देवी की सदस्यता रद्द होने की वजह से रामगढ़ सीट खाली हुआ है। यहाँ 12 जून से पहले उपचुनाव कराना अनिवार्य है। 2019 विधानसभा चुनाव के बाद से ये Jharkhand में पांचवा उपचुनाव होगा। हजारीबाग में 15 एकड़ की जमीन पर बनेगी राज्य की पहली हाई सिक्योरिटी जेल। हजारीबाग के लोकनायक जयप्रकाश नारायण केंद्रीय कारा परिसर में राज्य की पहली हाई सिक्योरिटी जेल बनेगी। इसका निर्माण केंद्र प्रायोजित जेल आधुनिकीकरण परियोजना के फंड से होना है। केंद्रीय गृह मंत्रालय से अनुमति मिलने के बाद इसकी प्रक्रिया तेज कर दी गई है। इससे संबंधित नक्शा भी केंद्र को भेज दिया गया है। इसे लेकर पुलिस हाउसिंग कॉरपोरेशन लिमिटेड के साथ कारा निरीक्षणालय की दो दौर की बैठक भी हो चुकी। अब Jharkhand के कारा महानिरीक्षक ने Jharkhand police housing corporation limited के मुख्य अभियंता को पत्र लिखकर हाई सिक्योरिटी जेल के निर्माण संबंधित डिटेल प्रोजेक्ट रिपोर्ट का प्रकलन जल्द तैयार करने को कहा, ताकि उसे एक महीने के भीतर केंद्रीय गृह मंत्रालय को भेजा जा सके। Jharkhand के नए डीजीपी के लिए तीन नामों पर मुहर लगाएगी यूपीएससी। Jharkhand का नया डीजीपी कौन होगा, इस पर आज स्थिति लगभग स्पष्ट हो जाएगी। आज नई दिल्ली में संघ लोक सेवा आयोग बोर्ड की बैठक है, जिसमें Jharkhand से मुख्य सचिव सुखदेव सिंह, गृह सचिव राजीव अरुण एक्का व डीजीपी नीरज सिन्हा शामिल होंगे। नए डीजीपी के लिए यूपीएससी बोर्ड को भेजी गई नौ सीनियर आईपीएस अधिकारियों की सूची में से यूपीएससी आज तीन नामों पर मुहर लगा देगी। ये तीन नाम राज्य सरकार को भेजे जाएंगे, जिनमें से किसी एक को Jharkhand का नया डीजीपी बनाया जाएगा। बता दें कि प्रारंभिक सूचना के अनुसार तीन वरिष्ठ आईपीएस अधिकारियों में Jharkhand कैडर के उन्नीस सौ अठासी बैच के आईपीएस अधिकारी एसएन प्रधान व उन्नीस सौ नवासी बैच के दो आईपीएस अधिकारी अजय भटनागर व अजय कुमार सिंह के नाम का चयन हो सकता है। हजारीबाग में बीडीओ और एएसआई पर हमला। हजारीबाग में बीडीओ और एएसआई पर हमला हुआ है। चौपारण अंचल के बराकर नदी के बालू घाट पर छापा मारने के लिए पुलिस पार्टी गई थी। वहीं पर पुलिसकर्मियों से मारपीट की गई है। इस बाबत बीडीओ प्रेमचंद्र कुमार सिन्हा ने नामजद प्राथमिकी दर्ज कराई है। इस मारपीट का एक वीडियो भी वायरल हो रहा है। बता दें, चौपारण प्रखंड में माफिया और तस्करों का मनोबल इस कदर बढ़ गया है कि किसी पर भी हमला करने से गुजर नहीं रहे, चाहे वह पत्रकार हो या प्रशासन। ताज़ा मामला चौपारण अंचल के बराकर नदी बालू घाट का है। Jharkhand के स्कूलों में फिर से होगा दो गज दूरी का पालन। कोरोना के बढ़ते मामलों के बीच स्कूलों में विद्यार्थियों सहित सभी शिक्षकों और कर्मचारियों के लिए मास्क अनिवार्य कर दिया गया है। इसके लिए शिक्षा विभाग की ओर से दिशा निर्देश देते हुए कहा गया है कि सभी छात्रों, शिक्षकों और अन्य कर्मचारियों के लिए अब स्कूल में मास्क पहनना अनिवार्य होगा। कोरोना दुनिया भर में फिर अपने पैर पसार रहा है। इसको देखते हुए स्कूलों में मास्क के साथ ही सोशल डिस्टेंसिंग और दो गज की दूरी का पालन फिर से किया जाएगा।
स्कूलों के प्राचार्य को जिला शिक्षा पदाधिकारी ने सीटिंग अरेंजमेंट करने के निर्देश दिए हैं। अब बेंच पर दो ही विद्यार्थी बैठेंगे। विद्यार्थियों के बीच दो गज की दूरी अनिवार्य होगी। रामगढ़ महिला थाना प्रभारी घूस लेते गिरफ्तार। भ्रष्टाचार निरोधक ब्यूरो ने रामगढ़ महिला थाना प्रभारी को घूस लेते रंगे हाथे गिरफ्तार कर लिया है। गुरुवार को हजारीबाग एसीबी की टीम ने कार्रवाई करते हुए रामगढ़ महिला थाना प्रभारी को दस हजार रुपये घूस लेते हुए रंगे हाथ गिरफ्तार किया। बता दें, गुरुवार की दोपहर साढ़े बारह बजे एसीबी हजारीबाग की टीम रामगढ़ महिला थाना पहुंची। यहां महिला थाना में एसीबी हजारीबाग के डीएसपी और इंस्पेक्टर के नेतृत्व में छापेमारी की गई। बताया जाता है कि महिला थाना प्रभारी मेजारी बीरबा एक केस में आरोपी से दस हजार रुपये घूस ले रही थी। इसी क्रम में एसीबी की टीम ने छापेमारी कर उन्हें रंगे हाथे पकड़ लिया है। Jharkhand मूलभूत सुविधा और बेहतर जीवन शैली में पिछड़ी। Jharkhand अपने नागरिकों को मूलभूत सुविधा, बेहतर जीवन शैली और अवसर के मामले में पिछड़ गया है। इतना ही नहीं, नागरिकों को सुरक्षा, शिक्षा व बुनियादी ज्ञान देने के मामले में भी पीछे चला गया है। बता दें, इन मामलों में Jharkhand का स्थान देश भर में छत्तीसवां है। केंद्र की ओर से जारी सामाजिक प्रगति सूचकांक में यह बात सामने आई है। सूचकांक के अनुसार Jharkhand अपने पड़ोसी राज्य बिहार, उड़ीसा, छत्तीसगढ़ और पश्चिम बंगाल से भी पीछे है। इस सूचकांक में पश्चिम बंगाल को पच्चीसवां स्थान मिला है। हालांकि बिहार Jharkhand से केवल एक पायदान ही ऊपर है। बिहार इस मामले में पैंतीसवें पायदान पर है, जबकि उड़ीसा बत्तीसवें पायदान पर है। Hemant सरकार की पेट्रोल सब्सिडी योजना में बोकारो पिछड़ी। पेट्रोल की बढ़ती कीमत से आम लोगों को राहत दिलाने के उद्देश्य से राज्य सरकार ने जनवरी 2022 से पेट्रोल सब्सिडी योजना की शुरुआत की थी। खाद्य सुरक्षा योजना के दायरे में आने वाले लोगों को बाइक में पेट्रोल भरवाने के लिए हर माह 10 लीटर पेट्रोल के लिए प्रति लीटर पच्चीस रुपया की सब्सिडी देने की योजना थी, लेकिन यह योजना बोकारो में फेल हो गई है। कुछ गलतफहमी तो कुछ दौड़ भाग के कारण योजना असफल हो गई है। बता दें, जनवरी 2022 से नवंबर 2022 तक का आंकड़ा तो यही स्पष्ट कर रहा है। कोरोना को लेकर रेलवे और Jharkhand स्वास्थ्य विभाग अलर्ट। कोरोना के बढ़ते केस को लेकर रेलवे ने गाइडलाइन जारी की है। डीआरएम एजे राठौर ने सभी कर्मचारियों को बूस्टर डोज लेने और ड्यूटी पर मास्क लगाकर आने का आदेश दिया है। उन्होंने वैक्सीन टेस्टिंग और ट्रैकिंग का काम केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय द्वारा जारी गाइडलाइन पर करने को कहा। इसके साथ ही रेलवे की चिकित्सा व्यवस्था को दुरुस्त करने और संदिग्ध का नमूना जीनोम सीक्वेंसिंग के लिए लेबोरेटरी भेजने को कहा। इसके अलावा जिला स्वास्थ्य विभाग से समन्वय बनाकर विदेशों से आने वालों की जांच सुनिश्चित कराने का भी निर्देश दिया। वहीं स्वास्थ्य विभाग जल्द ही बस स्टैंड, बाजार और रेलवे स्टेशन पर कोविड की जांच शुरू करेगा। Civil surgeon doctor Jujhar Manjhi ने बताया है कि स्वास्थ्य कर्मियों की टीम बनाई जा रही है, ट्रेनिंग के बाद जांच शुरू की जाएगी।
केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री की कालाजार उन्मूलन पर समीक्षा बैठक। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री डॉक्टर मनसुख मांडविया ने कालाजार उन्मूलन पर समीक्षा बैठक की। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री की वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग में Ranchi से स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता शामिल हुए। कालाजार को लेकर बैठक में बिहार, Jharkhand, उत्तर प्रदेश और पश्चिम बंगाल के स्वास्थ्य मंत्री शामिल हुए हैं। बता दें, डॉक्टर मनसुख मांडविया स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्री भारत सरकार द्वारा बिहार, Jharkhand, उत्तर प्रदेश और पश्चिम बंगाल में कालाजार उन्मूलन को लेकर वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से समीक्षा बैठक की गई। इस बैठक में Ranchi से स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता सहित अन्य राज्यों के स्वास्थ्य मंत्री और उच्च स्तरीय पदाधिकारी अपने अपने राज्यों से शामिल हुए हैं। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.